Hello and welcome to Global Academy. आज है 29 जून 2020। देखते हैं आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वह हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको इसकी PDF चाहिए होगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे मैंने टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया है, वहाँ आप ज्वाइन कर सकते हैं। और टेलीग्राम में मैं अब हर रोज़ इसकी PDF ड्रॉप कर दिया करूँगा, वहाँ से आपको आसानी से आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और वहाँ आपको एक बेनिफिट ये भी होगा कि आपको तमाम महीने की Current Affairs आपको एक साथ वहाँ से मिल सकती हैं। तो लास्ट पे इस वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आपको आंसर करना होगा। So let's begin with the first question. Which state government has launched Mukhyamantri Matru Pushti Uphaar scheme? किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री पुष्ट उपहार योजना शुरू की है? मुख्यमंत्री पुष्ट मुख्य मुख्यमंत्री मातृ पुष्ट उपहार योजना शुरू की है। तो हाल ही में त्रिपुरा गवर्नमेंट ने ये मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार स्कीम लॉन्च की है। और इस स्कीम का जो मेन एम है वो है जो भी प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग वुमेन है उनको न्यूट्रिशियस फूड प्रोवाइड करना और किट्स वगैरह उनको प्रोवाइड करना, ये इस स्कीम का मेन एम है। तो त्रिपुरा ने ये स्कीम लॉन्च की है। त्रिपुरा से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं। तो ये है मैप के अंदर त्रिपुरा रेड कलर में, ये आपको मैप इसका याद रखना है कहाँ पर है इसकी लोकेशन। यूनियन टेरिटरी बनी थी फर्स्ट नवंबर 1956 में। स्टेटहुड मिला था ट्वेंटी फर्स्ट जैन 1972। कैपिटल यहाँ की अगरतला। गवर्नर यहाँ के रमेश बायस। चीफ मिनिस्टर यहाँ के बिप्लब कुमार देब जो कि बीजेपी से हैं। उसके अलावा Tripura is the third smallest among the 29 states in the country. इस वक्त 28 ही स्टेट्स हैं क्योंकि जे एंड के अब स्टेट नहीं रही है, it is now the union territory. तो 28 स्टेट्स में ये थर्ड स्मॉलेस्ट स्टेट है गोवा और सिक्किम के बाद। Tripura and Jama Jamatia people they perform Goria dance during the Goria Puja. तो ये यहाँ के कल्चर के से रिलेटेड मैंने कुछ फैक्ट्स आज उठाए हैं। तो जो यहाँ गोरिया पूजा होती है वहाँ ये गोरिया डांस ये परफॉर्म करते हैं यहाँ के लोग। उसके अलावा जो यहाँ के इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं वो है Durga Puja, Kali Puja, then Dol Yatra, Ashoka Ashtami and the worship of the Chatra Disha deities. They are the important festivals in the states. Next question, which state government has tied up with Reliance Jio TV under distance education program? किस राज्य सरकार ने दूरदर्शन शिक्षा कार्यक्रम के तहत रिलायंस जियो टीवी के साथ करार किया है? तो अभी हरियाणा गवर्नमेंट ने रिलायंस जियो टीवी के साथ ये टाइड अप किया है और इस के थ्रू आज जो है इस एग्रीमेंट के through amid the COVID nineteen crisis Jio TV जितने भी हरियाणा के फोर एजुकेशनल चैनल्स हैं वो इनको फ्री ऑफ कॉस्ट अपने जियो प्लेटफॉर्म में लॉन्च करेगा और it will be now available on the Jio platform free of cost. तो जियो प्लेटफॉर्म पर अब ये चारों चैनल्स अब ये फ्री ऑफ कॉस्ट हम दे हम लोग तमाम लोग जो है इसको देख सकते हैं। और ये हरियाणा गवर्नमेंट ने ये जियो टीवी के साथ ये टाई अप किया है। तो हरियाणा से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। तो मैप के अंदर ये रेड कलर में हरियाणा। स्टेटहुड फर्स्ट नवंबर 1966, कैपिटल यहाँ की चंडीगढ़ जो कि कॉमन कैपिटल है हरियाणा और पंजाब की चंडीगढ़। गवर्नर है यहाँ के सत्यदेव नारायण नार, नारायण आर्य। चीफ मिनिस्टर यहाँ के मनोहर लाल खट्टर। उसके अलावा Haryanvi folk musical folk theatre the main types are song, Raslila and Ragini. ये यहाँ के main folk musical folk theatre types हैं इसकी। Then the song and the Ragini form of theatre it was popularized by Lakhmi Chand. Then Sultanpur national park and Kalisar national park यहाँ की फेमस नेशनल पार्क्स हैं ये हरियाणा की। Next question, which airport of Uttar Pradesh has got international airport approval? अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की मंजूरी मिली है? तो अभी हाल ही में कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट अप्रूवल मिला है और ये उत्तर प्रदेश में ये उत्तर प्रदेश का एयरपोर्ट है। तो उत्तर प्रदेश का ये एयरपोर्ट है, इसको जिसको ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट अप्रूवल मिला है। तो ये उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। तो मैप के अंदर है ये उत्तर प्रदेश रेड कलर में। इसके कुछ historical, geographical and political facts देख लेते हैं। पहले स्टेटहुड ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 1950, कैपिटल यहाँ की लखनऊ, गवर्नर आनंदीबेन पटेल, चीफ मिनिस्टर यहाँ के आदित्य योगी आदित्यनाथ। यहाँ के कुछ फेमस प्लेसेस हैं एंड मॉन्यूमेंट्स जैसे Taj Mahal, Agra fort, Fatehpur Sikri, Sarnath, Manikarnika Ghat, new Yamuna bridge. Then यहाँ का फ्लोरा फाना, स्टेट एनिमल है स्वैम्प डियर, स्टेट बर्ड है सारस क्रेन, स्टेट ट्री यहाँ का अशोका ट्री एंड फ्लावर है यहाँ का पालाश ट्री। देन यहाँ का कल्चर के बारे में स्टेट डांस है यहाँ का कथक डांस और the popular folk music of Uttar Pradesh includes Sohar. तो यहाँ का पॉपुलर फोक म्यूजिक जिसका नाम सोहर है और ये संग किया जाता है at the celebration of a birth of child. जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उस वक्त ये सोहर सांग ये उस वक्त गाया जाता है। उसके अलावा Kajri song it is sung during the rainy season. Then Rasiya, it is also a type of song especially popular in Braj which is celebrate the divine love of Radha and Krishna. तो ये थे तमाम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो स्टूडेंट्स मैंने कोशिश की है जो भी अभी हाल ही में JKSSB से रिलेटेड जो नोटिफिकेशंस आई हैं, चाहे वो सुपरवाइजर से रिलेटेड हो, अकाउंट्स असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट या अभी जो हाल में फोर्थ क्लास से रिलेटेड पोस्ट एडवर्टाइज हुई हैं, तो उस सिलेबस को फोकस करते हुए मैं ये आज की वीडियोस बना रहा हूँ, खास करके ये Current Affairs पर। उसमें जो जनरल नॉलेज का जो पोर्शन है जो फोर्टी मार्क्स का है क्लास फोर्थ में और अकाउंट सिस्टम में थर्टी मार्क्स का, तो उस तमाम को सिलेबस को फोकस करके मैं वीडियो बना रहा हूँ। इसलिए मैं यहाँ इसमें history, geography, political facts, then यहाँ का जोग्राफिया, यहाँ का कल्चर, उसके अलावा इसमें कवर हो जाती हैं कैपिटल्स वगैरह भी, देन पॉलिटिकल फैक्ट्स भी यहाँ कवर हो जाते हैं। तो ये तमाम इन चीज़ों को मैं यहाँ इस वीडियो में कवर करता हूँ। इसलिए जो भी व्यूअर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि इन वीडियोस को कम से कम डेली बेस पे आप देखा करें, आपको इसका काफ़ी बेनिफिट होगा। मैं कोशिश करूँगा कि एग्ज़ाम तक कम से कम इन वीडियोज़ को मैं कंटिन्यू करूँगा और वो भी विदाउट एनी फीस। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि एज ए फीस मैं सिर्फ आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इन वीडियोज़ को अपने फ्रेंड सर्कल में और जो भी आपका सोशल मीडिया है जिससे आप कनेक्टेड हैं, चाहे फेसबुक हो व्हाट्सएप हो, वहाँ आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इन वीडियोस को के साथ जुड़ जाएं और मुझे भी थोड़ा सा इंटरेस्ट बने, क्योंकि ज़्यादा बच्चे अगर पढ़ने बैठ जाएंगे तो मेरा इंटरेस्ट भी थोड़ा बढ़ जाएगा। इसलिए आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इन वीडियोस को शेयर करें, बाकी आपने और कुछ भी इसमें नहीं करना है, बस फिर सिर्फ कंटिन्यू खुद भी इन वीडियोज़ को देखते रहें। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं ये। Next question, who has announced the climate pledge fund, जलवायु प्रतिज्ञा निधि की घोषणा किसने की है? तो अभी हाल ही में अमेजन ने ये क्लाइमेट प्लेज फंड इसकी अनाउंसमेंट की है और इस अनाउंसमेंट में इन्होंने dollar two billion climate pledge fund ये इन्वेस्ट करेंगे फॉर द सस्टेनेबल टेक्नोलॉजी पर, और इससे क्या करेंगे, they will it will help the company reach its commitment to be a net zero carbon in the operations of 2040। जो इसने कमिटमेंट किया है कि 2040 तक नेट ज़ीरो कार्बन यूजेज करेंगे, उस कमिटमेंट को पूरा करने के लिए ये इन्होंने क्लाइमेट प्लेज फंड की ये अनाउंसमेंट की है। तो अमेजन ने की है, तो अमेजन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये हैं। अमेजन के मालिक ऑनर जेफ बेजोस जो इस वक्त वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन भी हैं, ये भी आपको याद रखना है। He has founded the Amazon on July five nineteen ninety four in Bellevue Washington United States. Founder है इसके अमेजन के जेफ बेजोस और हेडक्वार्टर है अमेजन का सिएटल यूनाइटेड स्टेट्स। तो ये थी अमेजन से रिलेटेड कुछ important facts. Next question, which state has won the e Panchayat award 2020? किस राज्य ने ई पंचायत पुरस्कार 2020 जीता है? तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने ई पंचायत अवार्ड 2020 जीता है, तो ये आपको याद रखना है। तो हिमाचल ने जीता है तो हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं। तो ये है मैप के अंदर हिमाचल प्रदेश रेड कलर में। यूनियन टेरिटरी पहले ये बनाई गई थी फर्स्ट नवंबर 1956 में, देन स्टेटहुड मिला था इसको ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1971। कैपिटल यहाँ की शिमला धर्मशाला, गवर्नर यहाँ के बंडारू दत्तात्रेय, चीफ जस्टिस यहाँ के लिंगप्पा नारायणा स्वामी, चीफ मिनिस्टर यहाँ के जयराम ठाकुर जो कि बीजेपी से हैं। Hill station like Shimla, Manali, Dharamshala Dharamshala, Dalhousie, Chamba, then Kajar, Kullu and Kasauli, they are the popular destinations for both domestic and foreign tourists. उसके अलावा यहाँ के कुछ फेमस नेशनल पार्क्स हैं जैसे Great Himalayan National Park, Pin Valley National Park, Kiranga National Park and Inderkil National Park. तो ये थी important information regarding Himachal Pradesh. Then Next question, who has launched e blood services mobile app? E blood service mobile app ये हाल ही में किसने लॉन्च की है? हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह, इन्होंने ये अभी हाल ही में ई ब्लड सर्विस लॉन्च की है। और इसका मेन एम क्या है? ये health minister Harshvardhan launches mobile app e blood services to order blood for easy access, ताकि आराम से हम ब्लड का ब्लड के लिए ऑर्डर कर सकते हैं, ऑर्डर कर सकें to blood in this critical time of corona virus pandemic. तो जिसको भी ब्लड की प्रॉब्लम होगी, जिसको भी ब्लड की ज़रूरत होगी आज कोरोना वायरस पेंडेमिक के थ्रू के दौरान, तो वो इस ऐप के थ्रू ब्लड के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं और इजीली उनको ये ब्लड यहाँ से इस ऐप के थ्रू वो ले सकते हैं, उनको यहाँ से प्रोवाइड कर सकते हैं। Then next question, who has been sworn in as the fifth Lokayukta of Gujarat? Gujarat के पांचवें लोकायुक्त के रूप में किससे किसने शपथ ली है? तो अभी हाल ही में राजेश शुक्ला ने, he has been sworn in as the fifth Lokayukta of Gujarat. और यहाँ के जो फर्स्ट लोकायुक्त थे justice D H D H Shukla, he was the first Lokayukta of Gujarat. Then next question, where has Devika and Punija bridge inaugurated? Devika और पुनिजा ब्रिज अभी हाल ही में जे एंड के या देविका और पुनिजा ब्रिज का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर में देविका एंड पुनिजा ब्रिज की इनाग्रेशन हुई है। तो ये दोनों ब्रिज हैं ये जम्मू एंड कश्मीर में है। तो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और जितनी भी पीछे दो चार महीने में यहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs आई हैं उनको हम थोड़ा सा यहाँ डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक तो यहाँ साफरान की बात है जो कि यहाँ का जम्मू एंड कश्मीर का मोस्टली इंपॉर्टेंट कैश क्रॉप है जो कि पामपोर में पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। और इसको अभी हाल ही में जीआई टैग मिला है। देन जम्मू के अंदर सिटी चौक है, इसको रीनेम किया गया है और इसका अब नाम भारत माता चौक रखा गया है। देन एक और फैक्ट है, रजनीश ओसवाल, ये जम्मू एंड कश्मीर के ऐसे जज हैं, he has sworn under the constitution of India. इससे पहले जो भी जज यहाँ बनते थे उनको जो है जो शपथ वगैरह होती थी वो जम्मू एंड कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू उनको शपथ वगैरह लेनी पड़ती थी। लेकिन Rajneesh Oswal, he is the first जज who has taken oath under the constitution of India. तो ये इनका नाम भी आपको याद रखना है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। देन थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को जम्मू एंड कश्मीर इसको यूटी बनाया गया था। करंट जो गवर्नर है यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर वो हैं जीसी मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू। उसके अलावा public health engineering and irrigation and flood control, इसका इसको भी रीनेम किया गया है। Public health engineering and irrigation and flood control department, इसका नाम रीनेम किया गया और वो जल शक्ति डिपार्टमेंट रखा गया है। Then agri agricultural production department, इसको भी अभी ये नॉमेनक्लेचर इसका चेंज करने का फैसला लिया गया, अब इसका नाम रखा जाएगा agricultural production and farmer welfare. तो ये तमाम Current Affairs आपको नोट करनी है, आपको याद करनी है। तो ये थी आज की तमाम Current Affairs. अब Answer of yesterday's question, कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, which bank has announced the launch of Swasthya card, किस बैंक ने स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च करने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में येस बैंक ने स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च करने की अनाउंसमेंट की है। तो अक्सर बच्चों ने, आज बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बहुत अच्छी बात है, आप लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं जो भी मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ, जो मैं ये एफर्ट्स कर रहा हूँ, तो मुझे लगा कि आपको ये मेरे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं, आप इसलिए इसमें मेरी हौसला अफजाई के लिए कमेंट कर रहे हैं, तो अच्छी बात है, इससे आपको भी बेनिफिट होगा। आप अगर अगर आप इसमें कमेंट करेंगे तो आपको भी थोड़ा सा बेनिफिट होगा, आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। तो स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च किया था येस बैंक ने, ये तमाम बच्चों के आंसर इसमें करेक्ट हैं। तो क्वेश्चन ऑफ द डे, इसका आपको डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर आपको करना होगा। तो इसका जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो है first non local bureaucrat to become the domicile of Jammu and Kashmir. तो आपने नाम बताना है जम्मू एंड कश्मीर के डोमिसाइल बनने वाला पहला गैर स्थायी ब्यूरोक्रेट कौन बने हैं। तो चार नाम हैं बसंत राथ, नवीन चौधरी, मनोज कुमार द्विवेदी एंड हृदयेश कुमार। तो इनका आपने बताना है कि इनमें से वो कौन सा ब्यूरोक्रेट है who has become the first domicile of Jammu and Kashmir, यानी ये नॉन लोकल हैं, अब ये first domicile of Jammu and Kashmir बने हैं। तो ये थे आज के तमाम Current Affairs और इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। नए व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी करें। Okay, thanks, best of luck and as always God bless you all.